जहिन इससे पहले के क्लास में हम आपको बताए थे कि TKS सिस्टम के बारे में समझा देंगे जो हवा में यानि मीड एर कोलीजन से बचाता है टीका से एक रडार होता है रडार अंटीना के थुरू अपने अगल बगल की एरिया को स्कैन करके वो डिटेक्ट करता है कोई दूसरा जहाज तो नहीं है और अगर है तो वो किस डिरेक्शन में जा रहा है कितनी हाइट है और वो टकराएगा की नहीं टकराएगा इसी से यह रहेगा तो हमेशा दुरघटना होगी उनीस सो चानवे में दिल्ली के पास चर्की दादरी में दो जहाज आपस में टकरा गये थे जिसमें सभी लोगों की मृत्ति हो गई थी तो यह टीकेस का फुल फॉम क्या होता है ट्रैपिक कोलीजन एवाइडेंस सिस्टम टीकेस इस utral औरकर जुसे में इतना के ऊपर से निकल जाएगे तो कोई खतरा नहीं ही तो यह तो वरिटिकल हो गया horizontal मतलों अगल्पवगल में निकलना है तो कितना separation रखना है तो अगर अगल्पवगल में निकलना है तो 14 किलोमेटर के radius में कोई दूसरी जहाज नहीं आने चाहिए कि कि अपले कि पन्या के दोगगा है ने ने सकते हैघा ने अपले करो कि अपले कैते हैं जाया ने बाता है TKS इसी distance को maintain रखने में help करता है अगर ये radius कम होगा तो warning देने लगेगा अगर ये pass आने लगेंगे तो do no plane को warning देने लगता है TKS system अब ये कैसे काम करता है उसको एक एक करके समझते है TKS का antenna जो होता है वो S-band wave को चोड़ता है TKS antenna S-band wave को चोड़ता है लिखा होता है do not paint, paint नहीं कीजेगा वरना वे भी नहीं निकल पाएगा इसको, यह उपर नीचे भी scan करता है, इसलिए फ्यूजलार्ज के उपर और नीचे दो एंटीना लगाए जाता है, फ्यूजलार्ज जहाज के मेन हिस्सा को फ्यूजलार्ज कहते हैं, जिसमें फ्यूजलार्ज हो गया और यह विंग्स हो गया, पीछे इस्टेबिलाइजर हो जाता है, पूरे जहाज में यही सिस्टम होता है, तो दो ठोलगे होते हैं, एक फ्यूजलार्ज के उपर, जो उपर के एरिया को scan करता है, एक फ्यूजलार्ज के नीचे, जो नीचे के total area को scan करते रहता है, यह अपने अगल बगल, यानि horizontally, यह 40 nautical mil के area को scan कर लेता है, कि इस area में कोई दूसरी जहाज तो नहीं है, और उपर नीचे 10,000 feet के area को scan कर लेता है, कि इस area में कोई जहाज तो नहीं है, अगर रहेगा तो दोनों जहाज एक दूसरे को inform कर देंगे, कि कौन क कितने distance पर किस direction में जा रहा है, टकराने की तो संभावना नहीं है, अगर हवा में दो जहाज पास आने लगते हैं, लगबग 40 nautical mil के area में आ जाते हैं, यानि TKS के range में आ जाते हैं, तो TKS में लगा computer, यह गढ़ना करता है, कि यह दोनों जहाज कहां जाकर टकराएंगे, ज उस point को closest point of approach, closest point of approach यानि CPA कहा जाता है, तो closest point of approach से दूर रहना चाहिए, वरना यह वो जगह होता है, जहां दोनों की तकराने की संभावना होती है, और कितने मिनट बाद टकरा जाएंगे, यह calculation TKS का computer कर देता है, और इसके बाद वो warning देना लगता है, अगर यह 40 nautical mil दूर है intruder, दो जहाज आपस में एक दूसरे को intruder कहते हैं, इसके लिए यह जहाज intruder है, और इस जहाज के लिए यह जहाज intruder है, यानि आपस में टकरा सकते हैं, अगर distance जादे है, कोई दिक्कत नहीं, अगर काफी पास आ गया, तो traffic advisory जारी की जाए, यह oral warning दिया जाएगा, कि सा पास आ गया, तो resolution advisory जारी की जाएगी, थोड़ा दूर है, तो traffic advisory जारी की जाएगी, अब इसमें समझते हैं, देखिए, यह triangular shape है, यह जहाज है, जिसके अंदर यह TK system लगा हुआ है, और यह इसके लिए intruder है, intruder यहां diamond shape में बना है, खोखला है, इसका मतलब यह 40 nautical mil से द जरूरत नहीं है, लेकिन उसको किधर जाना है, इसको थोड़ी पता है, इसलिए उस पर ध्यान रखना भी जरूरी होता है, अब देखिए, यह intruder दो है, इसका तो diamond पूरा भर गया, colored हो गया, colored हो गया, इसका मतलब यह pass आ चुका है, और 6 nautical mil के पास आ चुका है, यानि इ minus दिखा रहा है, इसका मतलब pass है, लेकिन नीचे है, पास में आ चुका है, लेकिन height नीचे है, तो कोई सब्सुरा कोई ठीक है, उठा दिया तो टकरा जाएगा नहीं, इसलिए इस पर थोड़ा ध्यान रखा जाता है, क्योंकि यह काफी pass आ चुका है, 6 nautical mil, minus sign यह दिखा अब इससे बहुत खतरा हो सकता है, यह 6 nautical mil के पास आ चुका है, और इतना pass आ गया है, कि अगले 45 second में यह हमारे pass आ सकता है, 45 second में हमारे pass आ सकता है, अभी यह plus sign दिखा रहा है, plus sign का मतलब यह है, कि यह जहाँ जो intruder है हम से height पर है, और 45 second की दूरी पर है, 6 nautical mil से कम है, इसका मतलब collision की संभावना बढ़ गई, और यह collision 45 second के अंदर हो सकता है, इस condition में यहाँ traffic traffic लिख क्याता है, जिसे TA बोलते हैं, और oral warning दिया जाता है, कि अब सावधान हो यह कोई ना कोई आपको action लेना होगा, वरना 45 second के अंदर collision हो जाएगा, और अगर यही red color में convert हो गया, red color मतलब अब एकदम खतरनाक condition हो गया है, वो 6 nautical mil से भी एकदम पासा चुका है, और अगले 25 second में collision हो जाएगा, 25 second में collision हो जाएगा, अब एकदम ready रहिए, इस condition में ठीका system resolution advisory जारी करेगा, यानि अब आपको warn नहीं करेगा, आपको action लेने के लिए के लिए कहेगा, किसी एक को कहेगा उपर जाओ और दूसरे को कहेगा नीचे जाओ, एक को उपर एक को नीचे जाने को कहेगा, टीका system, अगर एक को कहता है कि तुम उपर जाओ, तो ठीक इसी समय इसका टीका system इसको कहता है नीचे जाओ, इसमें pilot को confuse होने की जरूरत नहीं रहती है, वरना अगर ऐसे radio में बात करते हैं, भाई, तू उपर जाओ, तू नीचे जाओ, सुछा पचीश सेकेंड टाइम में primary flight display, PFD, इस पे जो बताता है, इस सेप में बन जाएगा, यानि इसको climb करना है, इसको climb करना है, और जिसको नीचे जाना है, उसमें इस सेप की आकिरती बनेगी, यानि इसे descent करना है, नीचे जाना है, और ताकि दोनों के बीच में एक safe distance बना के separation किया जा सके, जब ये safe distance बन आके चले जाते हैं, तो इसके पास सारी diamond से भड जाते है, इसका पूरा navigation display clear हो जाता है, इसका मतलब इसके navigation display में कोई दिक्कत नहीं है, इसको जितनी height पे air traffic controller ने बोला था, और जिस रास्ते पे बोला था, अब ये उस रास्ते पे जा सकता है, इसके पास कोई traffic नहीं है, औ clear of conflict जो होता है, पता कर लेता है, कि आगे अगर कोई geographical terrain, terrain का मतलब होता है, कि कोई पहाड़ी वगरा तो नहीं है, natural रुकावट को हम terrain कहते हैं, और अगर वो terrain रहता है, आगे कोई पहाड़ रहता है, तो warning जारी करने लगता है, कि terrain करके warning जारी करेगा, और कहेगा pull up, उठाओ जहाज को, इस प्रकार ये किसी भी पहाड़ परवत से भी टकराने से रोक लेता है, जब TKS सिस्टम नहीं था, तो जहाजों में टकराने की संभावना बहुत थी, और ऐसा नहीं है कि पहले जहाज हवा में टकराएं नहीं है, बहुत सारे जहाज टकराएं, चाहें वो DHL की जहाज हो, या सेसना हो, पैसेंजर जहाज से टकरा गई, या भारत के चर्की दादरी, यानि दिल्ली के पास जहाज टकरा गई, पहले क्या होता था, कि पाइलेट के पास TKS सिस्टम नहीं होता था, तो जो एयर ट्रैफिक कंट्रोल होता था, ATC, इसके रडार में दिखता कि दो जहाजे आपस में पास तो आ गई है क्या, तब ये एको को कहता था, तुम उपर जाओ जी, तुम नीचे जाओ, अब इसी में देर हो जाता था, कौन उपर जाओ, कौन नीचे जाओ, इसी में टकरा जाते था, तो TKS सिस्टम का होना बहुत जरूरी है, उननीस सो चान और ये उडान भरती है दिल्ली एरपोर्ट से, और इसी समय दिल्ली एरपोर्ट पर कजाकिस्तान से जहाज लैंड होने के लिए आ रहा होता है, उसका नमबर होता है कजाक एरलाइन का 1907, तो ये दोनों आ रहे होते हैं, अब इसके लिए एर ट्रैफिक कंट्रोलर जो था, एर ट्रैफिक कंट्रोलर यहाँ बैठा होता है, ये साओधी एरलाइन से पूछा कि कितने तुम 14,000 फीट पर बने रहना, तो साओधी एरलाइन को कहा कि 14,000 फीट पर बने रहना, तुम्हारे ऊपर से कजाक एरलाइन जाएगी, इसको कह दिया 14,000 फीट पर बनने के लिए, इसको यह भी बोल दिया कि तुम्हारे उपर से कजाक एरलाइन अभी गुजरेगी और इस से पूछा ये एर ट्रैफिक कंट्रोलर कजाक एरलाइन से पूछा कि तुम कितने हाइट पे हो ति बैला करा है कि हम 16,000 फीट पर हैं तो ये का ठीक है तुम डिसेंड करके 15,000 फीट पर आजाओ और तुम्हारे नीचे से निकलेगी साओधी एर लाइन ठीक है हम 15,000 फीट पर आ जाते हैं और एक दुसरे को क्रोस कर जाएंगा यहां हो गया भ्यंकर गलती ये बैला 16,000 फीट पर था ही नहीं ये बैला था 15,000 फीट पर पहिले से और इसको जब A.T.C. ने कह बैठा था ओई में बती आ रहा था धीरे धीरे कर गया तो इससुरा 15,000 फीट घटा के कर दिया 14,000 फीट अज जैसे 14,000 फीट किया सौधी एर लाइन पहले से ऊड़ रही थी 14,000 फीट पर दोनों में भीशा ठकर हो गया कोई नहीं बचा मीड एर कोलीजन हुआ था पूरी चरकी दादरी दिल्ली के पास ही जगा है दादरी वहां लास गिर रहे थे सब किसी के घर पे मकान पे किसी का कटा हुआ हाज जला हुआ सरीर इतना बेकु भी घोंचु पाइलेट के चक्कर में है था ससुरा 15,000 फीट करा 16,000 फीट तो ऐसी गलती नहीं अगर टिका सिस्टम रहता तो इसे रोक लेता एक और गलती हुई थी यहां दिल्ली एरपोर्ट पर उस समय दिल्ली एरपोर्ट पर प्राइमरी रडार हुआ करते थे प्राइमरी रडार इस सेप में होता है और यह केवल जहाज के पोजिशन को बता देता है यहां जहाज है यह नहीं बता पात यह नहीं बता पता है कि कितनी हाइट पर है, सेकेंडरी रडार लगाए गया, सेकेंडरी सर्वलांस रडार, यह भी बता देता है कि जहाज कहां है, साथ में यह भी बता देता है कि जहाज की उचाई कितनी है, अगर उस समय दिल्ली एरपोर्ट पर सेकेंडरी रडार रहता, तो A.T.C. खुद देख लेता कि साओधी एरलाइन 14,000 पे है और कजाक एरलाइन 15,000 पे है वो पूछ कर बकलोलवा पाइलेट के भरो से नहीं बैठता और वो आराम से सेप्रेशन करके निकाल सकता था एक और वहां गलती हुई थी कि टीकस सिस्टम नहीं था टीकस सिस्टम ज सिस्टम जाओ तुम नीचे जाओ वाहं एडवायजीरी जारी कर देता क्यूंकि टीकस घोता है ना लाश्ट लाइन अफ डिफेंस होता ये बहुत जरूरी चीज होता है दोनों को एक साथ मैसेज भीजता है एक को कहएगा उपर तो दूसरे को कहएगा नीचे अगर इसको क काफी safe हो चुका है technology आज चुकी है लेकिन पहले इतना safe नहीं था किसी भी जहाज के accident के बाद इस पे करोड़ो रुपए खर्च के इसका case study किया जाता है कि आखिर इसमें ऐसी घटना क्यों होई थी और ये काफी ज़रूरी है ताकि उसी से मिलता जुलता दुबारा घटना न आने वाला है मिलेंगे next class में जैहिन